हेलो डियर स्टूडेंट्स, आज हम क्लास टेंथ के sst के राजनीतिक विज्ञान के चैप्टर नंबर वन सत्ता की साझेदारी के महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तर करेंगे, जो CBSE board exam के लिए काफ़ी ही महत्वपूर्ण होगा दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को लाइक कर दे, शेयर कर दे और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन को दबाना ना भूले। आज का पहला प्रश्न है दोस्तों कि लोकतंत्र का मूल सिद्धांत क्या है। जी हाँ, लोकतंत्र का मूल सिद्धांत क्या है? तो जैसे हम सभी को पता है कि अब्राहम लिंकन द्वारा लोकतंत्र की एक परिभाषा दी गई थी जो आजकल सर्वकालीन रूप से बनी हुई है, और वो है कि जनता का शासन जनता के लिए तथा जनता के द्वारा किया जाता है, उसे हम क्या कहते हैं? लोकतंत्र के नाम से जानते हैं। अगर हम वास्तव में लोकतंत्र की संकल्पना की बात करें दोस्तों, लोकतंत्र होता है क्या है? लोकतंत्र में असमानता का विभाजन, यानी असमानता जो होती है उस असमानता को समाप्त करके समानता की बात की जाती है, समानता का शासन लाया जाता है, भेदभाव की समाप्ति की जाती है और राजनीतिक, आर्थिक और सामाजिक समानता की बात की जाती है। कहाँ पर? लोकतंत्र में। और यही लोकतंत्र का मूल सिद्धांत होता है। जनता अपने प्रतिनिधि को अपने वोट के माध्यम से चुनती है और वही प्रतिनिधि जनता द्वारा जो चुने गए प्रतिनिधि है, जनता पर शासन करता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट, श्रीलंका की आबादी में दो प्रमुख जातियाँ कौन सी हैं? तो श्रीलंका की आबादी में दो प्रमुख जाति हैं, श्रीलंकाई सिंहली और तमिल। डियर स्टूडेंट्स, आप लोगों को लगातार पढ़ाई अनवरत रूप से जारी रखनी है। हमारे सभी शिक्षा मंत्री द्वारा और एजुकेशन ऑफिसर द्वारा जो निर्णय लिया जाएगा कि आपकी परीक्षा होगी या नहीं होगी, वो बात की बात है, लेकिन अभी हमें अपनी पढ़ाई को लगातार इसी प्रकार से अनवरत रूप से जारी रखना है कि परीक्षा हो सकती है, इसकी संभावना प्रबल रूप से बनी हुई है। सीबीएसई द्वारा भी किसी प्रकार की कोई गाइडलाइंस नहीं जारी की गई है और न ही कोई नोटिफिकेशन आया है जिससे कि हम कह सकें कि परीक्षा टलेगी। तो आपको अपनी पढ़ाई रोकनी नहीं है। नेक्स्ट है, बहुसंख्यकवाद क्या है? बहुसंख्यकवाद एक राजनीतिक विचारधारा जिसमें बहुसंख्यक जाति अथवा समुदाय के लोग सत्ता पर अमर्यादित कुंडली मार लेते हैं तथा शासन को अपनी इच्छा के अनुसार चलाना चाहते हैं, उसे हम क्या कहते हैं? बहुसंख्यकवाद। बहुसंख्यकवाद को अगर हम समझने के लिए दोस्तों कहें कि मान लेते हैं एक क्लास में एक मेजोरिटी के क्लास के स्टूडेंट अधिकतर हैं, यानी कुछ क्लास में अगर मान लेते हैं कि मैथ के स्टूडेंट अधिक पसंद करते हैं मैथ को, और मैथ वाले पसंद करने वाले विद्यार्थियों की संख्या जो है पचास है और राजनीति विज्ञान को पसंद करने वाले विद्यार्थियों की संख्या तीस है, तो उस हिसाब में देखेंगे तो जो मेजोरिटी है उसकी बात को अधिक महत्व प्रदान किया जाएगा। इसे आप कह सकते हैं बहुसंख्यकवाद। बहुसंख्यकवाद में लोकतांत्रिक अधिकारों का हनन होता है। जनता के समस्त नागरिक अधिकारों को समान रूप प्रदान नहीं किया जाता है। जिसकी जनसंख्या ज़्यादा होती है उसी के अधिकार अधिक महत्वपूर्ण माने जाते हैं, कम जनसंख्या वाले के अधिकार कम महत्वपूर्ण माने जाते हैं। आप ये इस आधार पर भी कह सकते हैं जिसकी लाठी उसी की भैंस। चलिए, सत्ता की साझेदारी क्या है? अलग अलग समूहों में सत्ता के बंटवारे की प्रक्रिया को हम सत्ता की साझेदारी कहते हैं। सत्ता की साझेदारी लोकतंत्र को मजबूत करती है दोस्तों, है ना। सत्ता की साझेदारी एक ऐसी साझेदारी है जिसमें शासन में सभी लोगों को भाग दिया जाता है, चाहे वो बहुसंख्यक हों या अल्पसंख्यक हो, चाहे वो किसी भी धर्म समुदाय जात से क्यों न संबंध रखते हों। और जहाँ सत्ता की साझेदारी होती है वहाँ लोकतंत्र को मजबूती मिलती है। चलिए, सामुदायिक सरकार क्या है? सत्ता की साझेदारी में देश के अलग अलग, ठीक है, शब्दों में या अलग अलग भागों में विभाजित किया जाता है, जैसे भाषाई समूह तो धार्मिक समूह। सत्ता की साझेदारी के इस तरीके को कई देशों में प्रयोग किया जाता है ताकि अल्पसंख्यक समुदायों को सत्ता में, यहाँ सत्ता में भागीदारी मिल सके। बेल्जियम की अगर बात करें तो बेल्जियम में सामुदायिक सरकार की स्थापना की गई है ताकि सभी बहुसंख्यक तथा अल्पसंख्यक समुदायों को सत्ता में समान भागीदारी दी जा सके। अब बेल्जियम में सत्ता के अल्प सामुदायिक सरकार की स्थापना क्यों की गई? क्योंकि बेल्जियम में क्या है दोस्तों कि वहाँ पर बहुसंख्यक भाषा का प्रयोग किया गया है। जैसा कि देखें तो वहाँ पर डच, फ्रेंच और जर्मन भाषा भाषी लोग रहते हैं और शासन में सभी लोगों को समान अधिकार मिले। जैसे हम देखें तो बेल्जियम के उनसठ प्रतिशत लोग जो हैं, फिफ्टी नाइन प्रतिशत लोग जो हैं डच भाषा बोलते हैं। कौन सी भाषा बोलते हैं? डच भाषा बोलते हैं। और चालीस प्रतिशत लोग जो हैं लगभग वो फ्रेंच भाषा बोलते हैं। कितनी भाषा बोलते हैं? चालीस प्रतिशत जो लोग हैं वो क्या बोलते हैं? वो फ्रेंच भाषा का प्रयोग करते हैं। और शहर के स्कूलों में फ्रेंच भाषा पर प्रतिबंध लगाने के उसके कदम ने से दोनों समूह में न केवल शक उत्पन्न हुआ बल्कि इससे फ्रेंच बोलने वाले लोगों में दूसरे समूह के प्रति अविश्वास भी उत्पन्न हुआ। तो इसी वजह से वहाँ पर किसी प्रकार का ऐसी चीज़ें घटित ना हो, इसलिए वहाँ की सरकार द्वारा सामुदायिक सरकार की स्थापना की गई ताकि सभी भाषा भाषी लोगों को समान अधिकार प्रदान किया जा सके और सभी लोग अपने अधिकारों का समान रूप से प्रयोग कर सकें।
अगला है, बहुदलीय प्रणाली क्या है? बहुदलीय प्रणाली क्या दोस्तों? बहुदलीय प्रणाली मतलब होता है कि एक से अधिक दल शासन में भाग लेते हैं। तो शासन भाग लेने के लिए अधिक दलों का प्रयोग करना बहुदलीय प्रणाली कहलाता है। यानी हम देखें कि भारत में देखें, भारत एक बहुदलीय प्रणाली देश है। यहाँ पर बीजेपी, कांग्रेस, समाजवादी पार्टी, आम आदमी पार्टी, है ना, सीपीआईएम, सीपीआई, ऐसे बहुत सी राजनीतिक पार्टियाँ जो सत्ता में भाग लेती हैं, जो लोकतंत्र को न केवल मजबूत करती है बल्कि आम जनता को लोकतंत्र में समान रूप से भागीदारी भी दिलाती हैं। तो बहुदलीय प्रणाली में हर एक दल सत्ता प्राप्त करने के लिए चुनाव लड़ता है तथा प्रत्येक दल जितनी मर्जी चाहे वह प्राप्त करने के लिए स्वतंत्र है, राइट। भारत में बहुदलीय प्रणाली है जहाँ पर कांग्रेस, बीजेपी, बीएसपी, आम आदमी पार्टी इत्यादि से कई दल हैं और सभी दलों के पास चुनाव लड़कर बहुमत प्राप्त करने के संपूर्ण अवसर होते हैं। यानी यहाँ पर किसी एक दल का शासन नहीं है, जैसे चाइना में एक दलीय शासन व्यवस्था है, वहाँ पे पीपल्स ऑफ चाइना के अलावा कोई दूसरी पार्टी सत्ता में साबित काबिज नहीं हो सकती है और न ही शासन भाग ले सकती है। बेल्जियम की जातीय बनावट के बारे में बताया दोस्तों, तो बेल्जियम में अगर हम जातीय बनावट के बारे में बात करें तो वहाँ पर अनेक भाषा भाषी लोग रहते हैं, फ्रेंच, डच, जर्मन भाषी भाषी लोग रहते हैं, जो वहाँ की सरकार के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं और इसलिए वहाँ पर सामुदायिक सरकार की स्थापना की गई और वहाँ की सरकार ने संविधान में परिवर्तन करके उन सभी भाषा भाषी बोलने वाले लोगों को अधिकार प्रदान किया ताकि उनमें किसी प्रकार भेदभाव ना हो और शासन व्यवस्था को सुचारू रूप से चलाया जा सके। बेल्जियम तथा श्रीलंका द्वारा अपनाए गए सत्ता की साझेदारी के मॉडल कौन-कौन से हैं? बेल्जियम के नेताओं ने विभिन्न समुदायों और क्षेत्रों की भावना का आदर करने पर अधिक बल दिया। उनके अनुसार इसी में देश की एकता संभव है। इसके चलते ही डच तथा फ्रेंच भाषा बोलने वाले लोग सत्ता में साझेदारी करने में सहमत भी हो गए थे बेल्जियम में। श्रीलंका की अगर बात करें तो श्रीलंका में सिंहली बहुसंख्यक समुदाय ने सत्ता पर अपना प्रभुत्व स्थापित करने के लिए अल्पसंख्यक तमिलों को सत्ता से क्या कर दिया दोस्तों, दूरी रखने की नीति अपनाई, जिसके चलते देश की एकता संकट में पड़ गई और गृह युद्ध शुरू हो गया। जी हाँ, क्योंकि श्रीलंका में आज़ादी के बाद से ही nineteen forty four, nineteen forty eight में जब श्रीलंका आज़ाद होता है और उस आज़ादी के बाद से वहाँ पर श्रीलंकाई तमिलों की अधिकांश संख्या होने की वजह से, सॉरी, श्रीलंकाई सिंहलों की संख्या अधिक होने की वजह से सिंहली लोग शासन में अधिक भागीदारी निभा रहे थे और तमिलों को अल्पसंख्यक मानकर उनके अधिकारों को वंचित रखा गया। उनको वो सारी सुविधाएँ प्रदान नहीं की गई जो सिंहली समुदाय के लोगों द्वारा प्रदान की गई थी। तमिल लोगों को सरकारी नौकरियों, है ना, और अनेक प्रकार से अधिकारों से वंचित रखा गया और जबकि सिंहली लोगों को हर प्रकार अधिकार प्रदान किया गया। और यही वजह था श्रीलंका में क्या होता है दोस्तों, गृह युद्ध की स्थिति भी पैदा हो जाती है।
नेक्स्ट, सत्ता की साझेदारी क्यों आवश्यक है? तो सत्ता की साझेदारी क्यों आवश्यक है? यह विभिन्न सामाजिक समूहों में टकराव को कम करती है। यह राजनीतिक स्थिरता स्थापित करने के लिए एक अच्छा माध्यम है। जी हाँ, अगर हम सत्ता की साझेदारी की बात करें, अगर हम भारत जैसे देश की बात करें तो यहाँ पर भी सत्ता की साझेदारी के रूप में अपनाया गया है। बेल्जियम में भी सत्ता की साझेदारी बात की गई थी और श्रीलंका में देखा कि वहाँ पर सिंहली और तमिल लोगों के बीच भेदभावपूर्ण नीति अपनाई गई, यानी सिंहलियों को अधिक अधिकार दिया गया, तमिलों को कम अधिकार दिया गया। तो ये वहाँ पर गृह युद्ध स्थिति को उत्पन्न करने में योगदान दिया है। बहुसंख्यकवाद के प्रभुत्व को नियंत्रण में रखने के लिए ये एक प्रभावशाली विकल्प है। यह शासन में शक्ति के विकेंद्रीकरण दर्शाता है और सरकार के एक अंग को दूसरे के प्रति उत्तरदायी बनाता है। अल्पसंख्यकों को अलगाववाद के एहसास से भी बचाता है। जी हाँ, सत्ता की साझेदारी इसलिए ही आवश्यक है। श्रीलंका में एक विशेष समूह के बहुसंख्यकवाद के बारे में आप क्या समझते हैं? अगर हम श्रीलंका की बात करें तो श्रीलंका को उन्नीस सौ अड़तालीस में स्वतंत्रता प्राप्त हुई और वहाँ पर सिंहली समुदाय बहुसंख्यक में था, इसलिए उन्होंने सरकार में प्रभुत्व काम करने का प्रयास किया या प्रभुत्व बनाने का या प्रभुत्व कायम करने का वहाँ के सिंहली लोगों द्वारा काम किया गया, जिसके अनुसार सिंहली भाषा को राजभाषा घोषित किया गया। सरकार ने सिंहली लोगों को सरकारी नौकरी तथा कई और क्षेत्रों में प्राथमिकता देकर कई प्रकार की सुविधाएँ दी। सरकार ने बौद्ध धर्म को भी संरक्षण दिया और चीनी भाषा तथा संस्कृति को बढ़ावा देने के लिए नया संविधान भी बनाया। चीनी भाषा नहीं दोस्तों, यहाँ पर सिंहली भाषा, ठीक है ना, सिंहली भाषा, ठीक है, सिंहली भाषा तथा संस्कृति को बढ़ावा देने के लिए नया संविधान भी बनाया, क्योंकि सिंहली नेता अपनी संस्कृति प्रति बहुत ही ज़्यादा क्या थे, संवेदनशील थे। सरकार की नीतियों के कारण अन्य समुदाय अपने आप को, ठीक है, दगा महसूस करने लगा, है ना, दगा महसूस करने लगी, सरकार दोनों के साथ भेदभाव किया जाने लगा और इस कारण तमिल समुदाय पर सिंहली समुदाय में संघर्ष शुरू हो गया, जो एक गृह युद्ध के शकल में हमारे सामने आज भी है। आज भी ऐसी बहुत सी समस्या है जो सिंहली और तमिल में श्रीलंका में मुँह भाई खड़ी हुई हैं। लोकतंत्र में सत्ता की साझेदारी की क्या आवश्यकता है? लोकतंत्र में सत्ता की साझेदारी बहुत ही ज़्यादा आवश्यक है। सत्ता की साझेदारी लोकतंत्र मजबूत करती है और बहुसंख्यकवाद की भावना को भी समाप्त करती है। श्रीलंका को कब स्वतंत्रता प्राप्त हुई? तो श्रीलंका को उन्नीस सौ अड़तालीस में स्वतंत्रता प्राप्त हुई। बेल्जियम कब स्वतंत्र घोषित किया गया था? तो अठारह सौ छत्तीस में। श्रीलंका उन्नीस सौ, श्रीलंका को दोस्तों नाइनटीन सेवेंटी टू तक सिलोन के नाम से जाना जाता था, जाना जाता था। बाद में इसे लंका के नाम से जाना गया। बाद में इसे अब स्वाभिमान या सम्मान के रूप में श्री लगा दिया गया एन, उसे श्रीलंका के रूप में आज जाना जाता है।
बेल्जियम एक ऐसा देश है जहाँ तीन प्रकार की भाषाएँ समूह अर्थात डच, फ्रेंच, जर्मन भाषा बोलने वाले लोग रहते हैं। डच भाषा बोलने वाले लोग उनसठ परसेंट बहुसंख्यक हैं। बेल्जियम के नेताओं द्वारा संविधान में 1970 तथा उन्नीस सौ तिरानवे में संशोधन किया गया ताकि सत्ता के साझेदारी के प्रबंधन को आगे भी फॉलो किया जा सके। श्रीलंका की अगर बात करें दोस्तों तो श्रीलंका तो भारत का पड़ोसी देश भी है और 1956 में इसने अपने संविधान में संशोधन करके सिंहली को राष्ट्रभाषा घोषित कर दिया, बौद्ध धर्म को वहाँ पर राष्ट्र धर्म घोषित कर दिया और सिंहलियों का अधिकार अधिक प्रदान कर दिया, जबकि तमिल भाषा भाषी जो भारत से श्रीलंका चले गए थे उनके अधिकार को वहाँ पर वंचित किया गया। तो, तो इस चैप्टर से जितने भी important Question बने थे हमने कर लिए। इस चैप्टर से इससे बाहर क्वेश्चन नहीं आएंगे। दोस्तों वीडियो देखने के लिए धन्यवाद और वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें ताकि और ठीक है दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।